ये विडियो tower lamp, set point, setting के लिए है, setting में set 1, set 2, means ok weight, green light जलेगा, set 3, set 4, low weight, orange light जलेगा, set 5, set 6, red light, ये high weight set करना है, ये for an example हम लोग ये set कर रहे हैं, ये 50 ग्राम और 100 ग्राम के बीश में green light जलेगा, औरेंज और औरेंज लाइट 200 ग्रम और 300 ग्रम के बीच में एंड रेड लाइट 400 ग्रम और उसके उपर हाई हाई वेट के उपर आपका यह लाइट जलेगा अब यह सैटिंग कैसे करते हैं तो हम आपको बता दें वेइंग मशिन आउन करके मोड की प्रेस कर देना है आपको करके रखना है step 1 आयेगा step 1 आपको जो ओके वेट चाहिए वह सैट करना है उसको टैर करना है अभी यहां पर मोड की है यहां से 123 फाइब होगा और कैल्पी से शिफ्टिंग होगा 50 ग्रम सेट करना है सबसे पहले जो भी वैल्यू उसको जीरो कर देना है कैल्पी से मोड की स पाइब दबाएंगे 5 आजाएगा कैल्पी यह 50 ग्राम आ गया टैर करना है step 2 जो ग्रीन लाइट का हायर वैल्यू है वह सैट करना है फॉर एक्जांबल 100 ग्राम टैर करना है जो भी वैल्यू इसको जीरो कर देना है फिर वन यह 100 ग्राम दो बार दबाएंगे तो वन शिफ्ट होगा टैर करना है जस्ट लाइक step 3 step 4 और step 5 step 6 फॉलो करना है यहां पर आपको सैट 6 में फूल कैपेसिटी सैट करना है वेइंग मशिन का कैपेसिटी 15 kg है तो हम 15 kg सैट करेंगे वन अब यहाँ केजी सैट करने के लिए फिर जीरो को शिफ्ट नहीं करना-पको यहाँ पर थााय लाना है कि यजज और इसको शिफ्ट करना इसी तरीके से, आपको जो figure लानी है, यहाँ पी figure लाने के बाद, आपको shift करना है, उसके पहली shift नहीं करना है, नो जिरो shift होके, इस तरीके से हो जायेदा, यह 15 kg सेट हो गया, इसको tear करना है, tolerance value always 0 होना चीहे, 0 नहीं है, तो llp button press करके 0 कर देना है, अभी हम वेट रखेंगे 100 ग्राम यह 50 ग्राम पर सेट किया है ग्रीन लाइट जल रहा है यह 200 से 300 ग्राम के बीच में है और यह औरेंज लाइट है यह 400 ग्राम के अबो है तो रेड लाइट आपको हायर वैल्यू पर बजेगा आपको इस तरीके से सेट पॉइंट सिस्टम को सैटिंग करना है